एक और जहाँ पूरे देश में गणतंत्र दिवस को धूमधाम से मनाया जा रहा है, वहीं शहीदों और स्वतंत्रता सेनानियों की याद में जगह जगह पर तिरंगे फहराए जा रहे हैं। लेकिन जो स्वतंत्रता सेनानी के परिजन हैं वो कहीं ना कहीं सत्ता और सर, सरकार से नाराजगी जता रहे हैं। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ शहीद आजम भगत सिंह के भतीजे श्री सरदार किरनजीत सिंह हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं आखिर उनको इस तरह से सरकार से किस तरह से उदासीनता का सामना करना पड़ता है। आपका ईटीवी में स्वागत है सर। हम आपसे जानना चाहेंगे कि भगत सिंह जी के बारे में कुछ बताएंगे।
भगत सिंह जी उस लंबी परंपरा का एक हिस्सा थे जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए संघर्ष किया। उनके दादाजी से ये परंपरा चली। उनके दोनों चाचा स्वतंत्रता आंदोलन में रहे। सरदार स्वर्ण सिंह उनके छोटे चाचा 1910 में शहीद हो गए और दूसरे बड़े चाचा सरदार अजीत सिंह 40 साल के निर्वासन के लिए बाहर विदेशों में संघर्ष करते रहे। उनके पिताजी पर 42 मुकदमे चले। सरदार भगत सिंह जल उस परंपरा का एक हिस्सा थे। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता आंदोलन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक साढ़े सात लाख से अधिक नवयुवकों ने देश की स्वतंत्रता के लिए बलिदान दिए और काला पानी की ऊंची दीवारें सेल्युलर जेल की और जगह जगह फांसी के फंदे इस चीज़ के गवाह हैं कि इस देश के नौजवानों ने अपना खून बहा के इस देश की आज़ादी को हासिल किया। ये देश काफ़ी तरक्की कर गया आज़ादी के बाद, लेकिन नैतिक मूल्यों में और अपने शहीदों को याद करने में हम लोग पिछड़ गए। आप देखिए कि बहुत छोटा सा काल रहा जब भारत की स्वतंत्रता के रजत जयंती मनाई गई, तब उन्नीस सौ बहत्तर के आसपास स्वाधीनता सेनानियों को याद किया गया, उससे पहले और उसके बाद उन्हें भुला दिया गया। आज हम पाठ्यक्रमों में देखते हैं कि शहीदों के बारे में बच्चे नहीं जानते, उनके बाद उन्हें कुछ नहीं पढ़ाया जाता और इसके अलावा इस इतिहास को नई पीढ़ी से छुपा के रखा गया है।
सरकारें आती हैं, कांग्रेस की भी सरकार रही है, बीजेपी की भी सरकार आई है, इसको लेकर जो स्वतंत्रता सेनानी है हमारे, उनको कितना सम्मान दिया जाए?
बहुत थोड़ा दिया गया जी। और जिन मुट्ठी भर स्वतंत्रता सेनानियों को याद किया जाता है, जिनमें शहीद भगत सिंह और उनके साथी हैं, बहुत से लाखों अनाम गुमनाम स्वतंत्रता सेनानी और शहीद हुए जिनके बारे में देश जानता भी नहीं। आज स्थिति ये है कि भगत सिंह जी की प्रतिमा पल संसद भवन में लगवाने के लिए लगभग 50 साल संघर्ष करना पड़ा।
अच्छा, एक सवाल ये भी है कि अब एक आरटीआई में खुलासा ये हुआ था कि भगत सिंह जी को शहीद मानने से इनकार कर दिया सरकार ने, इस पर क्या कहेंगे?
बहुत खेद की बात है कि सरकार कहती है कि इसके पास देश की स्वतंत्रता में शहीद हुए लोगों की कोई सूची नहीं है, उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं कि इस देश के लिए किन किन लोगों ने बलिदान दिया। और बावजूद इसके कि दशकों से लोग आरटीआई करके ये कोशिश कर रहे हैं कि सरकार ऐसी सूची बनाए, सरकार उदासीन।